किसी का अगर मकान बन रहा हो और आप एक चीज़ उठा के ले आएँ, क्या है वो चीज़ आज के वीडियो में यही बता रही हूँ। तो आपका खुद का भी मकान बहुत ही जल्दी बनेगा और आलीशान मकान बनेगा। लग्जरियस हाउस आपकी ज़िंदगी में आएगा। पैसे की व्यवस्था तो चुटकी बजा के कहीं से भी हो जाएगी, ऐसी स्थिति आपके सामने आ जाएगी। धन कभी भी संकट का कारण नहीं बनेगा आपकी ज़िंदगी में। तो आज का वीडियो बहुत ख़ास है, इसे पूरा देखिएगा, प्रोसीजर को समझिए और अप्लाई करिए। इससे आपकी ज़िंदगी खुशहाल बनने में आपको मदद मिलेगी। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत है। आशा करती हूँ मेरे जो सब्सक्राइबर हैं सदा खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स उनके लिए यही होती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप आज पहली बार डॉक्टर उमाश्री चैनल पर विज़िट करते हैं तो मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा मान मान सम्मान बढ़ाइए, क्योंकि गुणी जन मेरी सब्सक्राइबर बने, मेरी ख्वाहिश हमेशा यही यही होती है। तो आज का वीडियो बहुत ख़ास है, इसे पूरा देखिए और प्रोसीजर को जानिए। इससे आपका घर का मकान बहुत ही शीघ्र बन जाएगा। एक मकान है तो और एक मकान बन जाएगा। प्रॉपर्टी तो ज़बरदस्त आपकी ज़िंदगी में आएगी। ज़मीन जायदाद का लाभ आपको मिलेगा। आप धन्ना सेठ की श्रेणी में आ जाएंगे। आप लाखों करोड़ों में खेलेंगे, ऐसी स्थिति आपके सामने आ जाएगी। सिर्फ प्रॉपर्टी ही नहीं, धन की भी बरकत आपकी ज़िंदगी में चुटकियों में होने लगेगी इस प्रोसीजर को करके। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं आपको आखिर करना क्या है। हर किसी मनुष्य की चाहत होती है कि उसका घर का मकान एक न एक दिन अवश्य ही बने, लेकिन कुछ ऐसे ग्रह योग होते हैं कि बहुत कोशिश के बाद भी किराए का मकान ही पल्ले पड़ता है और घर का मकान नसीब नहीं होता है। आज का ये टोटका आपके बहुत काम आ सकता है और आपका घर का मकान बहुत शीघ्र ही बनने में आपको मदद मिल मिल सकती है। आप किराए के मकान से शीघ्र ही घर के मकान में जाएंगे, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो पूरा प्रोसीजर जानिए, आपको करना क्या है आखिर जानिए। आपका कोई फ्रेंड है या मिलने जुलने वाला है या आप किसी को जानते हैं, जानने वाला होना आवश्यक है। मतलब आपको जानना चाहिए उस व्यक्ति को, तो उसके उसका जो मकान का कंस्ट्रक्शन हो रहा है उस जगह से आपको एक मुट्ठी बजरी उठा के लानी है। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपके भी घर का मकान ऐसे जल्दी बन जाएगा कि आपने सोचा भी नहीं होगा। मतलब आपकी प्लानिंग नहीं थी, लेकिन आपका घर का मकान ऐसे चुटकियों में बन जाएगा। तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो आप बजरी उठा के ले आइए या एक ईंट ही उठा के ले आइए, लेकिन अगर आपका मंगल बिगड़ा हुआ है तो आप ईंट मत लाइए, बजरी या सीमेंट की एक मुट्ठी ले आइए, तो आपका घर का मकान शीघ्र ही बन जाएगा। लेकिन एक प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा, बिना किसी को बताए आपको ये उठा के लाना है, लेकिन उसके सामने ही लाना है, जिससे आपको कोई चोर ना समझ समझ बैठे।
तो आपको लाना है उसी व्यक्ति के सामने जिसका मकान बन रहा है और ईंट मतलब ईंट तो आप मत लाइए क्योंकि मंगल दूषित होता है इससे, लेकिन आप सीमेंट ला सकते हैं, आप बजरी ला सकते हैं, कोई भी कंस्ट्रक्शन का मटेरियल जो आपकी नज़र में अच्छा है उसको उठा के उसी के सामने ले आइए। मटेरियल मतलब बजरी के रूप में होना चाहिए या सीमेंट के रूप में होना चाहिए, कंस्ट्रक्शन का होना चाहिए मतलब। तो उसको लाने से मा, लाने मात्र से ही आपका घर का मकान का योग शीघ्र ही बन जाएगा और आप देखेंगे कि किस थोड़े ही दिनों में आपका भी मकान बनने लग गया है। ऐसी स्थिति आपकी ज़िंदगी में आएगी। इसके अलावा मकान बनाने का दूसरा टोटका भी आप सुन लीजिए। जिस जगह पर मकान बन रहा है उस जगह की थोड़ी सी मिट्टी ले आइए, एक मुट्ठी, और उसको अपने घर की मिट्टी में मिक्स कर दीजिए। जहाँ आप जहाँ आपने कंस्ट्रक्शन के लिए प्लॉट ख़रीदा है उस जगह की मिट्टी में उसको मिक्स कर दीजिए और मंगल देवता का उपासना करिए, बुध देवता का उपासना करिए, इससे आपका घर शीघ्र ही बन जाएगा क्योंकि मंगल भूमि के कारक हैं और मंगल देव की उपासना से घर का घर के घर का मकान का सुख मिलता है आपको और ज़मीन जायदाद का लाभ भी मिलता है। तो ये उपाय आप करिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। ये छोटा सा टोटका है लेकिन बहुत बड़ा है और बहुत मतलब ऐसा बोला जाता है ना, देखन में लघु लगे और घाव करे गंभीर, तो ये ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। देखने में छोटे-छोटे टोटके लगते हैं लेकिन उनको अप्लाई किया जाता है तो बहुत उत्तम फल की प्राप्ति होती है और बहुत लाभान्वित व्यक्ति होता है। तो आज का वीडियो आपको ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो इसको लाइक करना, शेयर करना, ऐसी जानकारी सब सबसे शेयर करनी चाहिए। और आप मेरे को कमेंट सेक्शन में आके बताइए कि इस वीडियो से आपको कितना लाभ हुआ। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। प्रिय मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।